भारतीय जनता पार्टी के नेता और हसमुख गहलोत जो यहाँ के उपमहापौर है और खासतर नरेंद्र जी मेहता के वो पार्टनर भी है। तो वो Making the Difference नाम की उनकी संस्था है और उस संस्था के माध्यम से इंद्रलोक परिसर में बाला साहब ठाकरे जो हमारा मैदान यहाँ पे है और प्रमोद महाजन जी के नाम का एक यहाँ पे कम्युनिटी सेंटर भी बनाया गया है। उसके बीचों बीच ये स्कूल रिजर्वेशन का प्लॉट है, वहाँ पे कचरे का प्रकल्प हसमुख गहलोत जी ने लेके आए थे इस जनरल बॉडी में। हमारे सभी शिवसेना के नगर सेवकों ने, हमारी स्नेहा पांडे जी है, ताराताई घरत है, जयंतीलाल पाटिल है, हमारे विरकर जी है और हमारे स, हाँ आमगांवकर जी है, उनकी पत्नी और अमित मोरे, ये सभी लोगों ने, हमारे पदाधिकारियों ने विरोध भी किया था, सभागृह में भी विरोध किया था और यहाँ पे आके रास्ते पे भी विरोध किया था। और विरोध इसलिए नहीं है कि किसी पार्टी का कोई कार्यक्रम है और उसलिए भाजपा के विरोध में शिवसेना, ऐसे कुछ नहीं, बल्कि इस परिसर के करीबन सत्तर से अस्सी सोसाइटियों ने लिखित स्वरूप से निवेदन दिया था और ये कहा था कि ये शहर के बीचों बीच कचरा प्रकल्प हमें मंजूर नहीं है, अगर करना ही है तो वो स्कूल रिजर्वेशन का प्लॉट है, वहाँ पे आप स्कूल अच्छा बनाइए ताकि हमारे बच्चों को अच्छा एजुकेशन वहाँ पे प्राप्त हो। तो इस तरह से जो कचरा प्रकल्प हसमुख गहलोत जी यहाँ पे कर रहे थे, अभी अभी मैं आंदोलन हमारे नागरिकों ने किया तो मैं यहाँ पे आ गया, तो अपनी अपनी समस्या जो है उस उन लोगों ने यहाँ पे बताई। तो कमिश्नर साहब से मैंने बात कर दी। कमिश्नर साहब का ये कहना है कि कौन सा भी ठराव तो पॉलिटिकल पार्टी लेके आती है, मगर उसका इम्प्लीमेंट करना नहीं करना ये प्रशासन का काम रहता है। और अगर लोगों का विरोध है, स्थानीय नगर सेवकों का विरोध है, स्थानीय विधायक प्रताप सरनाईक का अगर विरोध है, तो मैं ये करने नहीं दूंगा, क्योंकि ये गलत चीज़ है। शहर के बीचों बीच अगर ऐसा कोई प्रकल्प होता है और उसको नागरिकों को तकलीफ होती है तो वो होना नहीं चाहिए। बल्कि अगर ऐसा प्रकल्प यहाँ पे करना ही है तो 37 की जो प्रक्रिया रहती है वो पार करनी पड़ती है और गवर्नमेंट के पास वो प्रस्ताव भेजना पड़ता है। अगर उन्होंने मेरे ऊपर प्रेशर ही दिया, अगर उन्होंने चेंज नहीं किया वो जो लोकेशन है वो, तो मेरे को गवर्नमेंट के पास वो प्रस्ताव भेजना पड़ेगा, ऐसा उसने कमिश्नर दिलीप ढोले जी ने मुझे बताया। तो उनके ऊपर मेरा पूरा का पूरा विश्वास है और वो भी शहर का अच्छा ही चाहते हैं, शहर की सुंदरता और जो स्वच्छता है उसको नष्ट करना नहीं चाहते हैं। तो उन्होंने मुझे आश्वासन दिया कि ये कचरा प्रकल्प यहाँ पे नहीं होगा। तो मैं यही कहना चाहता हूँ कि ये विधायक या नगर सेवकों का विजय नहीं है, बल्कि इस परिसर के जो सोसाइटी के लोगों ने यहाँ पे आंदोलन किया, धरना दिया, उन लोगों का यहाँ पे शुक्रिया अदा करना चाहिए कि उनकी वजह से आज एक कचरे का प्रकल्प यहाँ पे नहीं हो रहा है। मीरा भाईंदर ये कॉरपोरेशन का एरिया है, किसी के अपने खुद के बाप की प्रॉपर्टी है, ये हिसाब से ही यहाँ के वरिष्ठ नेता ऐसा ऐसा काम करते हैं। मैं ये भी जानता हूँ कि हसमुख गहलोत जी और नरेंद्र मेहता जी आपसी भागीदार है। ये नरेंद्र मेहता जी की भाभी इसी बाजू के परिसर के नगर सेवकों में से एक चुन के आई, वो मेयर भी शहर की रह चुकी है। अगर उनको मेहता जी को और हसमुख गहलोत जी को ये अगर करना है तो बाजू में उनका सेवन इलेवन स्कूल है, दोनों बाजू में मैदान है, वहाँ पे वो क्यों नहीं करते?
ये दिक्कत तो हमारे मीरा भाईंदर में बहुत ज़्यादा है कि हमें यहाँ पे हमारे वेस्ट मैनेजमेंट बराबर नहीं है, वाटर फैसिलिटीज़ मतलब सफाई के नाम पर ना हमें बहुत ज़्यादा स्ट्रगल करना पड़ता है।
वहाँ पे उन्होंने वहाँ पे पहले लोगों के लिए करना चाहिए और अगर उसका कुछ तकलीफ नहीं होती है तो फिर आगे उन्होंने करना चाहिए।
जो हमारे बेसिक राइट्स है।
उनकी बहुत सारी प्रॉपर्टीज सब मीरा भाईंदर शहर में, इन्होंने कहा था कि सेवन इलेवन का क्लब है या आगे और दूसरी कौन सी भी प्रॉपर्टी है।
तो बस हम आपसे यही रिक्वेस्ट करते हैं कि थोड़ा सा हमारा मीरा भाईंदर पर ध्यान देते हुए ये ये चीज़ सॉल्व करें हमारा। एक सफाई की बहुत बड़ी दिक्कत है।
हाँ, ये बात सही है कि ये प्रॉपर्टी उनकी खुद की खुद की है, मगर वहाँ पे अगर ये प्रकल्प पहला कर लेंगे और उसकी सुविधा अगर लोगों को होती रहेगी तो दूसरी जगह पे उन्होंने लाना चाहिए, यही मेरा कहना है।
वैसे ही यहाँ पे ग्राउंड है नहीं कहीं पे ओपन ग्राउंड आप खुद देख रहे होंगे यहाँ पे बहुत कम है। एक प्ले वे के ये है तो इसमें भी बीच में एंटरटेनमेंट जोन जैसा बन गया था, बहुत सारे फ़ंक्शंस चल रहे थे, अभी तो कोविड के।
ज्या लोकांचा ज्या ठिकाणी विरोध आहे त्या ठिकाणी असं करता येणार नाही आयुक्त म्हणून मला।
करून घेतो का तुमचा निरोप काल मला पवार साहेबांनी सांगितलं. तुमचा आमच्या डीएमसीचा फोन झाला होता.
हा हो,
आणि आपले अमित मोरे शाखा प्रमुख काल आले होते.
विभाग प्रमुख. हा
त्यांना मी सांगितलं हा विभाग प्रमुख तर त्यांना मी सांगितलंय लोकांच्या भावना तिथल्या स्थानिक लोकप्रतिनिधीच्या भावना आणि प्रशासकीय बाबी तपासल्याशिवाय पुढे आम्ही सुरू करणार नाही.
हा,
क्लिअर बोललोय आणि
नाही नाही, सुरू नाही, तो ठराव रद्द करून टाका, फेटाळून द्या आणि काय उगाच डोक्याला त्रास नको. आणि मला असं कळलं की आणि शाळेचा आरक्षित प्लॉट आहे हो, अशा ठिकाणी करून चालणार नाही ना सर.
दोन गोष्टी आहेत ते विखंडनाला पाठवतो सदोतीस केल्याशिवाय करता येणार नाही म्हणून करून टाकतो.
बस बस बस, thank you very much. Okay okay okay.
Yes sir yes sir मला तुमची भावना माहीत आहे सर.
नमस्कार, आदाब, आप देख रहे हैं on record Mira Bhayandar. Bharatiya Janata party और शिवसेना फिर एक मरतबा आमने सामने आ चुकी है और इस मरतबा का मुद्दा है कि पिछले सप्ताह में महासभा में एक प्रस्ताव को मंजूरी दी है महानगर पालिका ने, जिसमें एक निजी संस्था को कचरा विलगीकरण केंद्र के नाम से जगह दी जा रही है, जहां पर शहर भर से सूखा कचरा इकट्ठा करके उसे आगे रिसाइकलिंग के लिए भेज दिया जाएगा। इसका ये मकसद बताया है संस्था ने। लेकिन इसी मुद्दे को लेकर अब शिवसेना ने खुलकर विरोध जताया है, जिसके चलते आज शिवसेना के एमएलए प्रताप सरनाईक ने उस जगह पर जाकर स्थानीय निवासियों के साथ में आंदोलन किया और उन्होंने इस विषय को लेकर मनपा आयुक्त दिलीप ढोले से बात भी की। मनपा आयुक्त दिलीप ढोले ने भी अपनी भूमिका रखी है कि वो इस विषय को लेकर क्या करने वाले हैं। लेकिन इस पूरे मामले में इस संस्था का जो काम है कि उसे वहाँ पर क्या काम है, वो उस बारे में जानकारी देने के लिए आज डिप्टी मेयर हसमुख गहलोत ने एक पत्रकार परिषद ली। हम उनसे जानने की कोशिश करते हैं कि ये पत्रकार परिषद के पीछे उनका क्या मकसद था और वो क्या बताना चाहते हैं कि संस्था क्या वहाँ पर डंपिंग ग्राउंड बनाना जा रही है, जिस तरह से शिवसेना द्वारा बताया जा रहा है, या फिर ये एक सेग्रीगेशन सेंटर या कलेक्शन सेंटर है। जी हसमुख भाई, ये जो मुद्दा जो इस वक्त गरमाया है, क्या है ये पूरा मामला, क्या इस पर आप रोशनी डालेंगे?
आपके माध्यम से मैं लोगों को बताना चाहूँगा कि ये जो वहाँ पे प्रकल्प हम करने जा रहे हैं Making the Difference के माध्यम से, जो महानगर पालिका ने उनको जगह मुहैया करा के दी है, उसके अंदर ये होगा जिस तरीके से ना पूरी तरह से रिसाइकल सेंटर होगा, ना ही कलेक्शन सेंटर बोला जाएगा। हाँ, आधा ये आधा ये, आप मैं जानकारी ये दे सकता हूँ कि जो सूखा कचरा है, चाहे वो फिर वो प्लास्टिक के माध्यम से हो, चाहे वो लकड़े के माध्यम से हो, चाहे वो लोहे के धातु के माध्यम से हो, वो सभी सूखे कचरे को जमा करके उसको हम सेग्रीगेट करेंगे, यानी उसको बांटेंगे। उसके बाद में उसके छोटे-छोटे टुकड़े किए जाएंगे और वो टुकड़े करने के बाद उसको रिसाइकल के लिए रिसाइकल सेंटर भेजा जाएगा। तो वहाँ पे ना गोडाउन बनाया जाएगा, वहाँ पे ना डंपिंग ग्राउंड बनाया जाएगा और वहाँ पे ना गीला कचरा लाया जाएगा, जिस वजह से लोगों को भ्रमित कर रहे हैं विरोधी लोग कि यहाँ पे गीला कचरा आने वाला है, डंपिंग ग्राउंड आने वाला, ऐसा वहाँ पे कुछ भी होने वाला नहीं है। मैं आपके माध्यम से लोगों को ये कहना चाहूँगा, आप जानकारी मुहैया कीजिए, गुमराह मत होइए। और विरोधियों को ये कहना चाहूँगा, आप राजनीति बिंदास कीजिए, आप राजनीति इस विषय पे बिंदास कीजिए, हमें कटघरे में लीजिए, कोई प्रवाह नहीं है, लेकिन राजनीति करने के लिए, अपना स्वार्थ साधने के लिए लोगों को गुमराह मत कीजिए।
मतलब आपका मानना है कि शिवसेना या विरोधी द्वारा इस पूरे मामले में शहर की जनता को गुमराह किया जा रहा है। अ, सवाल ये है हसमुख भाई जी कि वहाँ पर जो जगह आरक्षित, जो पहले से मन, स्कूल के लिए आरक्षित जगह थी, उस जगह का अगर कोई फेरबदल करना है महानगर पालिका को, और ख़ास तौर से स्कूल की आरक्षित जगह का अगर कोई, अ, किसी और, अ, जगह के लिए या किसी और काम के लिए इस्तेमाल में लाना है तो उसे आपको राज्य सरकार की मंजूरी लेनी पड़ती है।
आरक्षण के लिए
क्या आपने इस मुद्दे को स्कूल की आरक्षित जगह को लेकर राज्य सरकार की मंजूरी ली? एक, और वहाँ पर जब स्थानीय लोगों का विरोध है कि हमको इस रेसिडेंशियल जगह पर नहीं चाहिए, शहर के किसी कोने में भी इस तरह की जो महानगर पालिका की सरकारी ज़मीन है वहाँ पर भी आप कर सकते हैं, इन दो सवाल के जवाब दीजिएगा।
पहली बात, हम वहाँ पे आरक्षण कोई बदली नहीं करने जा रहे हैं। जो स्कूल रिजर्वेशन है वो स्कूल रिजर्वेशन ही रहेगा, उसके अलावा वहाँ पे दूसरा कोई विषय नहीं है। वो टोटल कुल मिला के एक लाख बीस हज़ार स्क्वायर फीट वो जगह है स्कूल की। कितनी? एक लाख बीस हज़ार स्क्वायर फीट। उसमें से सिर्फ वापरने के लिए, और वो भी टेम्पररी, टेम्पररी में शब्द वापर रहा हूँ, इसके लिए टेम्पररी कि उसको टेम्पररी तौर पे ही दिया गया है। वो टेम्पररी शब्द इसके लिए कि वो सिर्फ और सिर्फ एक लाख बीस हज़ार में से सिर्फ दस हज़ार फुट उनको Making the Difference को दी जा रही है, और वो भी सिर्फ पाँच साल के लिए। एक लाख बीस हज़ार में से महानगर पालिका के हक में या महानगर पालिका ने अपने ताबे में सिर्फ और सिर्फ सत्तर टका यानी तकरीबन कुछ चौरासी हज़ार फुट होते, वही महानगर पालिका के अभी तक ताबे में आई है। बाकी के अभी भी छत्तीस हज़ार फुट आने बाकी है और रिजर्वेशन में कोई बदली नहीं होगा। जिस तरीके से मैंने अभी एक स्टेटमेंट सुना था, उन्होंने कहा कि आरक्षण चेंज करने के लिए जाना चाहिए। भाई आरक्षण क्यों चेंज करना है? हम ना वहाँ पे डंपिंग ग्राउंड बना रहे हैं, ना हम वहाँ पे केंद्र कुछ बना रहे हैं, हम सिर्फ वहाँ पे सेग्रीगेट कर रहे हैं टेम्पोररी और इस शहर को हित को देखते हुए। और आपके माध्यम से ये भी कहना चाहूँगा, हम इस विषय को लेके लोगों के पास जाएंगे। जिस तरीके से विरोधियों ने गुमराह किया है, जिस तरीके से विरोधियों ने गुमराह किया है, हम लोगों को जागरूक करने जाएंगे। और मैं उनका विरोधियों का धन्यवाद देना चाहूँगा कि कम से कम आपकी इस हरकत की वजह से जो आपने लोगों को गुमराह किया है, हमें एक मौका और मिला है लोगों के पास जाने के लिए, लोगों को सच्चाई बताने के लिए, और आपका हकीकत का चेहरा लोगों के सामने आए। जिस तरीके से उन्होंने पानी में किया था, जिस तरीके से उन्होंने टैक्स में किया था, गुमराही किया था, हमने तो इस तरीके से हरकत नहीं की थी। हमने बार बार पत्र व्यवहार करने के बाद हम लोगों के बीच में गए। इन्होंने क्या किया, जानकारी कुछ ली नहीं। आपको मैंने ठहराव की कॉपी दी है जिसमें खुले शब्दों में, और मैंने चिल्ला चिल्ला के कहा था कि वहां पे ऐसा कोई डंपिंग ग्राउंड भी नहीं है, गीला कचरा आएगा भी नहीं। उसके बावजूद आने वाले चुनाव को देखते हुए अपना स्वार्थ साधने के लिए, अपना फायदा उठाने के लिए लोगों को गुमराह कर रहे हैं और भड़का रहे हैं। ये गंदी ओछी राजनीति नहीं करनी चाहिए। राजनीति आप बिंदास कीजिए, लेकिन इस तरीके की राजनीति ना करें लोगों को भड़काने की।
मेरे दूसरा जो सवाल था उसका जवाब नहीं मिला, मैं दोह-, दोहराना चाहूँगा। हसमुख भाई के अगर स्थानिक निवासियों की अगर मांग है, वो चाहते कि वहाँ पर वो प्रोजेक्ट ना बने, इसको देखते हुए क्या शहर के किसी कोने में उस प्रोजेक्ट को आप ले जाने में सक्षम रहेंगे?
बहुत ही अच्छा सवाल है। मैं आपको वापस से कहना चाहूँगा और मैं चाहूँगा शाबिर भाई कि ये लोगों तक ये बात पहुँचे, जिस तरीके से लोगों को गुमराह किया गया विरोधियों की तरफ से। पहला मेरा फ़र्ज़ है, जिस तरीके से हमें समझ में नहीं आया था, हमारे नेतागण को समझ में नहीं आया था, हमारे आयुक्त महोदय जी को बात को थोड़ा सा डाउट लगा था, हमारे महापौर मैडम को थोड़ा सा डाउट लगा था, लेकिन जब हम साथ में बैठे इस विषय को हमने पूरी तरह से समझ के लिया तो सबने इस बात को माना कि शहर के लिए हित की दायक, हितदायक है, इसमें नुकसान एक पैसे का नहीं है, ना शारीरिक ना आर्थिक, ना शारीरिक ना आर्थिक। वैसे ही मैं लोगों से निवेदन करना चाहूँगा कि Making the Difference, अगर मेरी ज़रूरत पड़े तो मैं भी आने के लिए तैयार हूँ। वो आपके द्वार पर, आपके कॉम्प्लेक्स में आने के लिए तैयार है और आपको सब चीज़ों से बात को अवगत कराएगी, पूरी जानकारी आपको देंगे और आपको समझाएंगे। अगर आप संतुष्ट होते हो तभी इस विषय को हम आगे बढ़ाएंगे। अगर कोई भी कॉम्प्लेक्स में एक विषय के बारे में या एक व्यक्ति, व्यक्ति के बारे में नहीं कहूँगा, नहीं तो कोई आदमी आ, कहता है ना कि अगर हट ही पकड़ ले बच्चों की तरह के करना ही नहीं है तो मैं उसके बारे में कुछ नहीं कह सकता। अगर एक भी कॉम्प्लेक्स ऐसा कहता है एक भी कॉम्प्लेक्स अगर ऐसा कहता है कि नहीं नहीं इसमें हमारा नुकसान ही होने वाला है, इससे दुर्गंधी फैलने वाली है, इससे हमेशा तबीयत खराबी होगी, तो मैं आपसे वादा करता हूँ वो प्रकल्प उस जगह पर नहीं आएगा, शहर के किसी और जगह में चला जाएगा। अब मैं आपको ये भी जानकारी देना चाहता हूँ, वो जगह ही क्यों चुनी गई, वो जगह की चुनी गई, उसकी खास महत्वपूर्ण बात ये, मीरा भाईंदर के अंदर छह प्रभाग है। मीरा भाईंदर के अंदर छह प्रभाग है। एक ये चार नंबर का प्रभाग जो गोल्डन सर्कल से लेके घोड़बंदर तक, या आप बोल सकते हो कि हाटकेश तक या फिर जीसीसी तक, ये पूरा प्रभाग आता है और हल्का सा नया नगर भी आता है। इस प्रभाग के अंदर सबसे ज़्यादा आबादी बढ़ी है। आज भी वहाँ पे जो आरोग्य विभाग की तरफ से जो गाड़ी मुहैया कराई गई है, जो मनुष्य बल यानी जो मैन पावर दिया गया है, वो आज भी 10-15 साल पुराना है। यानी 15 साल पे आप जानकारी लगाइए कि यहाँ पे आबादी कितनी बड़ी है। आज भी दो दो तीन तीन फेरे मारते हैं तब जाके कचरा शायद उठता है। दो तीन फेरा मारने के बाद शायद, और कभी कभी कोई कोई जगह पे चार फेरा मारना पड़ते हैं। आप शाबिर भाई खाली अंदाज़ा लगाइए कि किस दिन एक, किसी सोसाइटी को पूछ के देख लीजिए, एक दिन अगर गाड़ी उनके यहाँ द्वार पे नहीं आती है तो वहाँ पे ढगला लग जाता है। तो मैंने ये सोचा, उप महापौर मैं शहर का हूँ, मैंने सोचा कि चलो किसी और को कहने से अच्छा अपने घर में शुरुआत करते हैं वर्किंग के लिए। और यहाँ पे मैं गीला तो कर नहीं रहा हूँ और लोग इस बात को सराहेंगे भी, और कभी-कभी गाड़ी नहीं आती है तो हम घर से लेंगे कचरा। Making the Difference भी तैयार होगी कि गाड़ी से तो भी लेंगे ही लेंगे, हम घर में भी जाएंगे। तो आप तो वहाँ कचरे की बात करो, सोचो जो इंसान घर पे कलेक्ट करने के लिए आ रहा है, जो जमा करने के लिए आ रहा है, वो बेचारा अपना परिश्रम कितना दे रहा है। तो जानकारी पूरी देंगे, पूरी तरह से उनको समझाया जाएगा। अगर वो विश्वास में आते हैं कि भाई हमारे हित का है तो ही वहाँ पे होगा, नहीं तो वहाँ पे नहीं होगा।
हसमुख भाई, अ, शिवसेना के जो प्रवक्ता है शैलेश पांडे, उनसे हमारी बात हुई थी तो उन्होंने हमसे कहा था कि जिस वक्त ये गोशवारा महानगर पालिका में सभा में आया था उस वक्त, अ, शिवसेना के जो नगर सेवक है उन्होंने अपना विरोध प्रकट करना की कोशिश की, लेकिन जानबूझ के शिवसेना के नगर सेवकों को, अ, म्यूट कर दिया गया, उन्हें बोलने का मौका नहीं दिया गया और बहुमत के जोर पर आप सत्ताधारियों ने इस प्रस्ताव को मान्यता दी, उस, अ, निजी संस्था को ज़मीन अलॉट करने के लिए मंजूरी दी। क्या कहेंगे आप कि शिवसेना के लोगों को आपने एक तरह से दबा दिया था?
<laughs> मैंने कहा ना कि अगर विरोध करना है तो किसी विषय पे भी कर सकते हैं, आलोचना करनी है तो कोई भी बात पे लेके कर सकते हैं। और एक कहावत है, नाच ना जाने आंगन टेढ़ा, तो उन्होंने उसी विषय को दोहराते हुए कहा। मैं आपको शाबिर भाई वो ठहराव की कॉपी देना चाहूँगा, मुझे आप ही विश्लेषण करके बताइए क्या हमने उनको दबाया है, आप ही विश्लेषण करके बताया क्या हमने किसको गुमराह किया है, आप ही विश्लेषण करके बताइए क्या हमने लोगों के साथ छुपा छुपी का खेल किया है। हमने ने क्लियर शब्दों में लोगों को जानकारी दी है, क्लियर शब्दों में लोगों को जानकारी दी है। मैं आपके माध्यम से लोगों को जानकारी देना चाहूँगा। ये ठराव हमने रखा था, उसमें सिंपल लिखा हुआ है, आपको बताना चाहूँगा। सुका कचरा उचलणे व विल्हेवाट लावण्याची जबाबदारी संबंधित संस्थेची असेल। मतलब जो सूखा कचरा है उसको सेग्रीगेट यानी अलग-अलग करना, Making the Difference, उसकी जवाबदारी रहेगी।
या कचरे प्रकल्पामुळे तेथील नागरिकांना त्रास व गैरसोय होणार नाही याची काळजी प्रशासनाने घ्यावी। वहाँ से होने वाली अगर कुछ तकलीफ होती है और यहाँ समझो असुविधा कुछ होती है तो उसका पूरा ध्यान पालिका रखेगी और जो रखना ज़रूरी है।
पालिका।
तसेच तेथील स्थानिक, अभी जो कह रहे हैं ना कि हम ठराव रखने नहीं दिया, हमें बोलने नहीं दिया, हमें बताने नहीं दिया, किस तरीके से गुमराह कर रहे हैं देखो लोगों को। हमने नहीं यहाँ पे क्लियर शब्दों में लिखा है, तसेच तेथील स्थानिक, मतलब ये जगह हो या कोई और जगह हो, तेथील स्थानिक लोकप्रतिनिधींना विश्वासात घेऊन प्रकल्प राबवण्यात यावं। मतलब वहाँ के जो स्थानिक लोकप्रतिनिधि जो भी रहेंगे उनको विश्वास में लिया जाए, वहाँ स्थानिक लोगों को विश्वास में लिया जाए, उसके बाद में वो प्रकल्प वहाँ पे शुरुआत करे। तो हमने गुमराह हम कर रहे हैं कि वो कर रहे हैं लोगों को? मेरा यही कहना है पापी साहब के माध्यम से लोगों को, क्या जानकारी लीजिए, आपके हित वाला काम रहेगा। और ये वादा करता हूँ, अगर आपका हित वाला नहीं रहा तो वहाँ पे नहीं होगा, ये मैं आपको शब्द दे रहा हूँ। लेकिन विरोधियों के बातों में ना आए, उनसे गुमराह ना हो और उनको भी खरी खोटी सुनाए कि आपने हमें गुमराह किया है, आपने हमें पूरी जानकारी नहीं दी, जब ये सब सच लिखा गया था और आपने हमें नहीं बताया।
एक आखिरी सवाल का जवाब दीजिएगा हसमुख भाई कि जिस तरह से आज एमएलए प्रताप सरनाईक उस जगह पर जाकर आंदोलन करते हैं और वो कहते हैं कि यहाँ पर आप यानी हसमुख गहलोत डिप्टी मेयर उस संस्था के पार्टनर हैं और आपका शायद उसके पीछे कोई निजी कारण है जिसके चलते आप इसके ऊपर ज़्यादा जोर दे रहे हैं कि यहीं पर ये प्रोजेक्ट होना चाहिए, क्या कहेंगे आप?
सबसे पहले मैं सरनाईक साहब को कहूँगा कि उनके शब्द नहीं है, उनको किसी ने कान में कानाफूसी की गई है। जिस तरीके से एक पांडे जी है, उनका आज मैं यही कहूँगा कि उनका प्रताप और गीता ज्ञान कम हो रहा है और उस पर थोड़ा ध्यान दीजिएगा। और अगर वो कहते हैं कि संस्था मेरी है तो मैं ऐसे शुभ कार्य के लिए बहुत ही धन्यवाद देना चाहूँगा कि अगर ऐसी संस्था मेरी भविष्य में बनती है या है आज की तारीख में, तो मैं ऐसा कहते खुशकिस्मत इंसान रहूँगा कि जो प्रतिवर्ष पाँच से दस करोड़ रुपया Making the Difference खर्चा करती है लोगों के कल्याण के लिए, समाज के कल्याण के लिए और मानवता के कल्याण के लिए। अगर उस नेक कार्य में अगर मेरा नाम जोड़ा जाता है तो मैं अपने आप को बहुत ही खुशकिस्मत इंसान समझूंगा।
अगर ये मामला राज्य सरकार के पास में जाकर विखंडित होता है या राज्य सरकार इसको मंजूरी नहीं देती है तो?
मेरा पूरा विश्वास है कि जिस तरीके से ठहराव रखा गया है, राज्य सरकार के पास जाने का कोई मौका ही नहीं है। अगर ये राज्य सरकार के पास गया तो आप लिख के ले लीजिए, ये प्योर और प्योर राजकारण करने वाले हैं। क्यों मैं आपको बताना चाहूँगा, ये जैसे ही विषय आया था इसमें भले चाहे बीजेपी के हो, चाहे कांग्रेस के हो और चाहे सेना के हो, मैं वापस से कह रहा हूँ, बीजेपी के, कांग्रेस के, चाहे सेना के हो, काफ़ी लोगों ने इसका समर्थन किया है और कहा कि यार ये तो बहुत ही अच्छी चीज़ आ रही है। लेकिन किसी एक दो व्यक्ति विशेष के लिए अपना उल्लू सीधा करने के लिए, राजकारण करने के लिए, कि एक व्यक्ति ने तो मुझे ये कहा है, एक व्यक्ति ने तो मुझे सीधा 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 ये कहा है कि हसमुख भाई इसका राजकारण होने वाला है और राजनीतिक मुद्दा बनने वाला है।
और
ये वो व्यक्ति के शिवसेना से है।
Hundred percent hundred percent Shivsena से, क्योंकि जब उनको समझ में आ रहा है कि ये पूरा का पूरा कार्य शहर के हित के लिए हो रहा है, लेकिन एक दो व्यक्ति, मैं कह रहा हूँ ना, जो सरनाईक साहब ने वो वर्ड वापरे उनके वर्ड नहीं है, उनको किसी ने कान में गलत तरीके से जानकारी दी गई है, वो विषय को समझे और फिर भी अगर लगता है अगर वहाँ पे जाता है तो मैं वो कहूँगा इस शहर के लिए या हमारे लोग के लिए, आपके लिए ये दुर्भाग्यपूर्ण होगा कि जो अच्छा कार्य होने जा रहा है और जो बिना स्वार्थ के Making the Difference जो करने जा रही है और हमारे लिए बहुत ही दुर्भाग्यपूर्ण होगा शहर के लिए, इतना ही कहूँगा, उससे ज़्यादा कुछ नहीं कहूँगा।
धन्यवाद हमसे बात करने के लिए। यह है डिप्टी मेयर हसमुख गहलोत। इन्होंने पूरी तरह से समझा दिया है कि ये जो प्रोजेक्ट शहर में आने वाला है, ये इससे महानगर पालिका को भी फ़ायदा होगा, शहर के नागरिकों को भी फ़ायदा होगा, जिसमें महानगर पालिका का किसी भी प्रकार का कोई खर्च नहीं होगा, पूरा खर्च वो संस्था ही वहन करेगी, वही बर्दाश्त करेगी। इस पूरे मुद्दे पर जिस तरह से राजनीति शुरू हो चुकी है, शिवसेना इसका जमकर विरोध कर रही है, सत्ताधारी ने पूरा जोर लगा के इस प्रस्ताव को पास कर लिया है। अब ये पूरा मामला जा रहा है राज्य सरकार के पास में, जिसमें सबसे महत्वपूर्ण भूमिका होगी मनपा आयुक्त दिलीप ढोले की कि वो इस पूरे प्रोजेक्ट को लेकर अपना क्या रोल निभाते हैं, ये आने वाले समय में पता चलेगा। बहरहाल इस पूरे मामले में Mira Bhayandar शहर की भारतीय जनता पार्टी और शिवसेना फिर एक दूसरे के सामने आ चुकी है। इसका जो नतीजा आएगा हम आपके सामने ज़रूर रखेंगे। आप देख रहे हैं कैमरामैन आरिफ कुरैशी और साबिर शेख के साथ ऑन रिकॉर्ड Mira Bhayandar. धन्यवाद।